हम भारतियों को भारत माता के उन सपुतों को कभी नहीं भुलना चाहिए जिन्नोंने युद्ध में अपना सर्वोच चबलीदान दिया है। अपना सर्वोच बलिदान दिया। उनके प्रतिया अभार व्यक्त करने के लिए इस रैली कायजन किया गया था। कारगिली युद्ध के एक शड़ों को पोस्टर के माध्यम से प्रदर्शित किया गया साथ ही भारत माता और अमर जवान स्तंब रैली विशेशा कर्शन रही है। रैली की शुर्वाट डॉक्टर जेप्रकाश डुबले सेवा निरुत्त सयुक्त निदेशक खेल और युवा सेवा निदेशाले महराश्टर सरकार और ब्रिगेडियर सुनील गाव पांडे। द्वारा उधवाटन समारों की शुरुवात में अमर सैनिको को शद्धाजली देकर कारिक्रम की शुरुवात हुई। कारिक्रम की अध्यक्षता डॉक्टर जेप्रकाश डुबले ने की। तो कारिक्रम का संचलन अभिना आश्वान खड़े ने किया। बारिश के बाव जोद रैली अजनी चौक से शुरू होकर प्रताब नगर, माते चौक, गांधी नगर, राम नगर, शंकर नगर, लक्ष्मी नगर आठ रस्ता चौक होते हुए अजनी चौक पर ही समार्थ हुई। रैली में टाइगर ग्रूप उप एडवेंचर के साइकल चालक और नागपुर इंपिल्ड राइडर ग्रूप के सदस्यों ने शामिल होकर रैली की सुंदर्ता को बढ़ाया। साथ ही रक्षडम मिल्टरी अकडेमी की छातों ने रैली मार्ग में जगजग मानों पिरामेड बनाकर लोगों का थ्याना करशिक किया। नागपुर के नागपुर के नागपुर ने चौराहे पर भारत माता की छड़ी की पूजग कर और अमार सैनी को को श्रद्धान जली अर्पित कर रैली में सभाग दिया। एर मार्शल शिरीज देव वायू सेना की उपड़मुक सेवा नियुरुप्त ने अजनिक चौक नागपुर में रैली के समापनकारिक्रम की अध्यक्षता की। समापनकारिक्रम में ब्रिगेडियर सरील गाउपांडे और करनल अभय पटवर्धन और ग्रूप कैप्टन विजे हरदास के साथ कारगिल सेवा देने वाले अन्यदिकश भी शामिल होए। कारगिल युद्ध में इवान से सम्मानिक किया गया अपने अध्यक्षिय भाषन में अर्मार्षन शिरिज देव ने कारगिल युद्ध के अपने अनुभों के बारे में विस्तार से बताया कारेक्रम का संचालन अजेहिकारवे सच्यू इवान ने किया और स्वागत भाष लश्मिकान नंदूनकर अध्यक्षिवान ने दिया। कारिक्रम में EVAN के सभी पदाधिकारी एवं सदसे, EVAN महिरा शाखा के सदसे एवं नाखपुर वेटन एससीशन के पदाधिकारी, क्षेत्र के नावरिक माउं कार्मिल स्कूल की प्रधान प्रात्रफिका एवं शिक्षित पड़ी संख्या में उपस्वित थे। परिक्षित कुलकर्णी ने धन्यवाद ग्यापन और राश्ट्रकान के बाद कारिक्रम संपन्न हुआ।